हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि कच्चे दूद और पास्चुरी करी दूद में क्या अंतर होता है जैके कच्चा दूद सिधे गाय, भैस, भकरी, भेड, उट या किसी अन्य दूद देने वाले जानलों से आता है यह उस परकार का दूद है, जिसका कोई उपचार नहीं किया गया है पास्चुरी करड एक उसमा उपचार परकिरिया है, जिसमें किसी तरल पदार्थ को एक निधारिस समय के लिए एक बिसिष्ट तापमान पर गर्म करना सामिल होता है ताकि उसमें मौझूद किसी भी हानिकारक बेटरिया को मारा जा सके और प्रोड़क्ट की सेल्फ लाइब को बढ़ाया जा सके इस परकिरिया का नाम लुई पास्चर के नाम पर रखा गया जिन्होंने 19-20 सतापदी में इस तकनीक को विक्सित किया था कच्चे दूद और पास्चर करी दूद के बीच परात्मिक अंतरिया है कि कच्चा दूद कच्चा होता है जबकि पास्चर करी दूद उपचारित होता है कच्चा दूद असन साधित होता है जिसका आरत है कि इसमें पास्चुरी करण या समरूपी करण नहीं किया गया है और यह अपने सभी अंतरनेद एंजाइमों, खनीजों और विटामिनों के साथ अपने प्राकिर्तिक आवस्था में है सरल सदों में बैक्टिरिया और अन्य दूसित उत्पादों को मारने के लिए इसका ताप उपचार नहीं किया जाता है दूसरी और हानिकारक बैक्टिरिया को नश्ट करने और दूद की सेल्फ लाइट को बढ़ाने के लिए पास्चुरी करित दूद को एक विसिष्ट तापमार पर गर्म किया जाता है और फिर ठंडा किया जाता है दूद को पास्चुरी करित करने के लिए उपियों के जाने वाला तापमा समय के अधार पर 63 डिगरी सल्सियस से लेकर 150 डिगरी सल्सियस तक होता है चुकि कच्चे दूद को पहले सोपचारित नहीं किया जाता है इसलिए इसमें इकोली, साल्मोनेला और लिस्टोरिया जैसे हानकारक बैक्टरिया होते हैं ये बैक्टरिया गंभीर बीमारियों का कारण बन सकते हैं, खास कर छोटे बच्चों, गर्वती महिलाओं और कमजोर परतिरच्छा पर डाली वाले लोगों में वहीं पास्चों करित दूद को बैतर माना जाता है, क्योंकि ये कच्चे दूद में मौझूद हानकारक बैक्टरिया को मारता है और इसे उपभोग करने के लिए सुरचित बनाता है बाजारों और दुगानों में उपलब दूद पास्चों करित होता है, ऐसे कई घर हैं, खासकर भारत में, जहालों सीधे दूद वाले से कच्चा दूद खरीतते हैं हलाकि कच्चे दूद को अकसर सेबन से पहले भारत में आमतोर पर उबाला जाता है पास्चों कर दूद के पोसर्ट मूल्य को परभावित नहीं करता है, लेकिन यह इसके स्वाद और बनावट को थोड़ा परभावित कर सकता है कुल मिलाकर कच्चे या पास्चों कर दूद का सेबन करने का निर्ड़े बैक्तिकत पसंद और जोखिम संसीलता पर निर्भर करता है कुछ लोग इसके कथित स्वास्ट लाबों के लिए कच्चा दूद पसंद करते हैं जबकि अन्य लोग खात जनेद बीमारी के जोखिम को कम करने के लिए पास्चों कर दूद का विकल्प चुनते हैं जबकि कच्चे दूद की सवकिनों का तर्क है कि ये अधिक पोश्टिक है और इसका स्वास्ट बहतर होता है स्वास्त अधिकारी कच्चे दोद में बैक्टिरिया के संकर्मण के खतरी के कारड़ सुरचित विकल के रूप में पास्चुकरी दोद की सलहा देते हैं